जय हिद्ध, स्वागा थे आपका हमारे इस e-part-cola center YouTube channel में आज हम करने वाले हैं 36 गड़ प्राचीं इतिहास की MCQ के बारे में चर्चा इसमें लगभग हम प्राचीं इतिहास में 2-500 प्रशन करने वाले हैं ठीक है, 2-asia एसो प्रेशह होगे इस में आपके प्राची इतिहास से लगभग इतने में आपके लगभग बहुं सारी प्रेश्न को हम कवर कर लेगे और यहाँ से आपको प्रेश छुपने की सबाहत कम हो जाएंगे और यह वही प्रेश्ट होंगे जो आपके CG, PSC, VAPM में फिर किसी विभिन ना एक्जाम में पूशेगा है यदि आपको इसका डिटेल वीडियो चाहिए तो जरूर आपको कमेंट केजेगा जैसी PSC जो 36 गड़ में PSC की एक्जाम होने वाला है 11 फरवरी को उसके बाद जारे हम इसका डिटेल वीडियो बनाने के कोशिश करेंगे लेकिन अभी फिरहाल केवल MSC की फॉर्म में ही कोशन आएगा क्योंकि एक्जाम सरसर पर है और सबको करना है रिविज़न चलिए आज के प्रशन हम सुरू करते हैं आपके ऑप्षन है ऑप्षन नंबर ही राजनाद गाओं ऑप्षन नंबर दो है बलासपूँर राइगड या फिर बालोड तो इसका सही आंसर है राइगड़ राइगड़ एक ऐसा जिल्हा है जहां आपके तीनो चारो काल जैसे नव पाशवष आदेपाशानकाल नव पा अंसर हो जाएगा हमारा राइगड कुछ डिटेलिंग दिख लेते हैं राइगड के बारे में तो सरवादिक प्रगयातिहासिक शेल चित्र भी मिलते हैं शेल चित्र का मतलब क्या होता है शेल चित्र का मतलब होता है पत्थरों पर उपकेरा गया चित्र पत्थरों पर किसी रंग कलर या फिर किसी के द्वारा पेंट लगा के ऐसे बनाए हुआ चित्र को हम सेल चित्र के नाम से जानते हैं तो राइगर में एक सिंहनपूर गुफा है ठीक है सिंहनपूर गुफा है राइगर में यहां से आपको प्राचिंतम शैल आश्रय मिलते हैं शैल आश्रय का मतलब समझते हैं शैल आश्रय का मतलब होता है शैल प्लस आश्रय आश्रय मतलब होता है घर और शैल मतलब होता है पत्थर, मतलब पत्थरों में रहने वाला घर या फिर पत्थरों का घर गुफा के खोज हुई है कि इनके द्वारा CW Ederson के द्वारा, मैं फिराल लिख रहा हूँ, Ederson, आपके सामने लगा लेजएगा CW, Ederson के दोआरा ये खोज किया गया है, सिंगनपूर गुफा को, साथ में इनके खोज दर्में अमरनाथ दद भी सामिलते हैं, कभी-कभी अगर क संगनपुर जो पहाड़ें वहां तील मुफा है जहां घ히रू कलर के रंग से कुछ चित्र मिले हैं घ历 रूकलर के वहां सीड़ी के चित्र मिले हैं साथ में और बहुत सारे जो चीजे सा्थ होав्यत है जैसे उर्चते उनके घर, है जो उनको शिकार वगरा करते हैं उन सब की चित्र वहाँ पे मिले हैं दूसरी बात यह है कि आप सिंगन कुर गुफा कहां स्थीत है कई बार एक प्रशन आया था कि चवर ढाल कहां पे है तो जो सिंगन पूर्णपूर का जो एरिया है उस छित्र को कहते हैं चवर ढाल के नाम से जाना जाता है तो इस प्रसुन से आप इतना फैक्ट याद रखेंगे जरूर आपका एक्जाम में काम आए गए गए ठीजड़ राज्यकी शैल चित्र के लिए कौन से जिला प्रिशिद अभी हमने चर्च है राइगड जिला और राइगड का कौन से चित्र तो राइगड का यह चित्र है हमारे सिंगहनपूर और अगर अधीड दिटेल ने पुछा जाए तो यह हो जाएगा हमारे चवरणधा का area है चवड हर पहाड़ी पर स्थित सेलचित्र का स्थान कौन सा है ये हमारे सिंगहन पूर अगला प्रसिद कबरा पहाड़ या कबरा गुफा किस जिले में स्थित है जिनें उनके पूर्व एतेहासिक गुफा चित्रों के लिए भी जाना जाता है तो इसका अंसर हो जाएगा फिर से रायगर रायगर में ही कबरा पहाड है कबरा गुफा है जहां पूर एतेहासिक गुफाओं के चित्रों के लिए जाना जाता है है अब पुछ डीटेलिंग कर लेते हैं कि राइवट जीले में पार्षान काल के कुछ च्छेत्र मिले हैं कुछ जगे मिले हैं क्या बारे मिले है पूर्व पाषान का लिए अधये क्या आपको संगाल की गूफा क्या है सिंगन पूर की गूफा साथ में आपको मिलेगा आपका सुन बर्सा भर खोल गिला चापा मार चापा मार और सुन बर्सा ठीक है ये जो कुछ इस्थान है जहां पूर पशनकाल से संबंदित है और यदि हम मद्य परशन की बात करें या प्रसना आपको कई बार पूछा जाता है कि पूरू और मद्य परशन की स्थानों का वरणन कीजिए तो मद्य परशनकाल का जूस्थान है वो है हमारा कबरपाहाड भ़ूफा इस कोस्न में चर्चा कर रहे थे उत्तर पाशानकाल अब उत्तर पाशानकाल का जो इस्थल है उनका नाम है महानदी की घाती महानदी की घाती ठीक है महानदी की घाती साथ में जो नौ पाशानकाल का समय है नौ पाशानकाल ठीक है जो नौ पाशानकाल के जो तो यह आपको इतना पूरा याद होना चाहिए कि पूरो पाशनकाल में हमारे राइवड जिले से संबंदित है पूरो पाशनकाल में सिंग सिंहनपूर, छापा मार, सोन बरसा, मद्ध पाशनकाल में कबरा पहाड, उत्तर पाशनकाल में महानदी की घाती, और नौ पाशनकाल में टेरं चितवा, डौंगरी, गुफाएं किस जीले में इस्थीत है, जब ये कोशन पूछा गया था ना, तो इसका आंसर था राजनाद का, क्योंकि चितवा, डौंगरी उस समय राजनाद गौव में थी, अभी हाल ही में एक नया जीला बनाए गया है, जिसका नाम है मानपूर मोहला अंबगड चौकी, तो फिरहाल ये मानपूर मोहला अंबगड चौकी का हिस्सा है, अब प्रशन आएगा तो सिधा आपको मानपूर मोहला अंबगड चौकी के नाम से आएगा, क्योंकि 2017 में ये जीला अस्तित्वे में नहीं आया थे, तो इसके साब सांसर हमने लगाया था राजनतगाउं ठीक है, इसके साब सामने राजनतगाउं लगाया था, अब चितवड उंगरी जो इस्थल है ना, ये हमारी नवीन पाशानकाल या फिर नाव पाशानकाल की स्थल है नौ पाशान नौ पाशान काल के नौ पाशान काल के स्थल है ठीक है नौ पाशान काल के ये स्थल है अब इसकी खोज किसने की थी तो इसको खोज किसने की था भगवान सी बगेल अब इसको खोज की बारे बात किया जाए कि जो चित्वा डोंगल की खोज कितना किया था तो भगवान सी भगेल बहभवान सी भगेल घु सैं भगवान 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 सी भगेल और रमेंदरनात मिश्र ने इसका खोज प्या था और यहां जैसे चिद्रुद घ्यएन है आवजार है यə सब यहां से प्राप्ट हुए थे अगला प्रश्म चित्यस गड़ में चित्वा डूंगरी की सेल चित्रों का खोज किस ने किया भी हमने सीखा पढ़ा भावान सी बगैल और रमेंद्रनाथ मिश्र ऑप्शन नमबर बी अब इसको आपको सजाना है कैसे सजाना है तो पूरो पाशान मध्य पाशान गुतर पाशान और नौपाशान के साफ़ा पताना है अभी हमने पढ़ा कि जो कबरा पाशान काल से सम्बंदित है हमने पढ़ा कबरा पाढ़ हमारे मध्य पाशान काल से सम्बंदित है वही यदि हम सिंगन पूर की बात करें तो यह हमारे पूरा पाशान काल को बताता है पूर पशानकाल ये पूर पशानकाल से संबंधित है तो option number देखिए तीन पहले आना चीए फिर चार आना चीए तो तीन और चार कहा है option number C में बाकी जो एक number आ जाएगा हमारे उत्तर पाशानकाल धनपूर जिला बिलासपूर और जो नव पाशानकाल है अर्जुनी जिला दूर और इसी के साथ जो नव पाशानकाल में आपका आ जाएगा अभी जो हमने देखा था कहा है चितवट उंगरी वाला चितवट उंगरी भी नव पाशानकाल है लेकिन इसमें लिखा नहीं है फिर भी आप उसको याद रखेगा कभी in future इसको add कर दिया जाए अगला प्रस्टा है तो यह हमने क्या सिखा यह जो अर्जुनी है ठीक है यह जो अर्जुनी है आपके नव पाशानकाल के हैं नव पाशानकाल ठीक है और वही जो धनपुर बिलासपूर है, धनपुर बिलासपूर यह आपके उत्तर पाशानकाल, उत्तर पाशानकाल, कई वर आपके मन में ये बात आ सकती है कि जब सभी समय, जब उत्तर पाशानकाल, पूरमार पाशानकाल, पूरमार पाशानकाल या मद्ध पाशानकाल, इसमें आ आउजार जो पूरो पाशानकाल थे बहुत समय के पाशानकाल थे उसमें बड़े बड़े पत्थर के आउजार मिलते थे तो जैसी जैसी आदिमानों सुझ बढ़ती गई उसकी टेक्नलोजी बढ़ती गई प्रदोगी की बढ़ती गई उसके जो आउजार है वो छूटे होते प्रक्राप्थ हुआ और उन्सरी गे मैं चोबन नहीं आजो सुझाए स्था ज्रस्जान गए जनगा जो पूर माराव में हैं उस्थाइब व्यक्ति के वागए को का सुझोर sitten के को फिर्म के लिए अबिवसे प्त्थर के जोब्लाना गीर्त खरानाशन का। इसलिए इसको उत्तर पाशानकाल नौपाशानकाल कहा जाता है 36 गड़ के महा पाशान यूगिन सभ्यता के ओसेज कहां से मिलते हैं ताला गाओं मलहार तुमानिया फिर शिवे नराय ये option की साथ से मारा answer हो जाएगा मलहार जो आपके बिलासपूर में आता है अगला प्रस्में 36 गड़ को निम्रकित इस्थानों में से कहां पाशान यूग का मनहीर या फिर पाशान इस्तंब प्राप्त हुआ है चतिस गड़के कहां से आपको परशान यूग की स्तंब प्राप्त होएं, तो परशान यूग की स्तंब प्राप्त होएं हमारे कक्रावाट से, कहां से मिले हैं, कक्रावाट से पसान काली रस्तर प्राप्त हुआ है, जो कहां पर हमारे बालोध जीलों में है, यदि जीले का न अशेश प्राप्त हुए है तो इसके अशेश कहां से प्राप्त हुए है अशेश प्राप्त हुए है हमारे टेंगना से ठीक है और अशेश प्राप्त हुए है टेंगना से अब हम रमायनकाल के और महथे हैं रमायनकाल से कुछ प्रशन आपको देखने को मिलेगा तूर्टूरिया के प्रशिद्ध है तो तूर्टूरिया में वालमिकी के लिए प्रशिद्ध है सांत में एक और आपना लग सकता है यहाँ लऌ कुश का ठीक है लाव और ये कुश की जन मिस्थली है यदि हमें इसका डीटेल बनाते हैं तो जरूर आपको बताते हैं कि इसका पूरा डीटेल बताते हैं लेकिन हमारे बसमें समय है नहीं इसलिए जो पीवाई की की मतलब होता है प्रिवेस एयर कोशन तो जो पिछले साल कुछ कोश का जन्म हुआ था यह तूर्थूरिया है जहां पर लावकुश का जन्म हुआ था अब इस तूर्थूरिया से आपको कुछ अधिक प्रस्ण देखने को यह मिलेगा यह तो यह हमारे हैं बलावदा बजार में ठीक है दूसरा हिस्सा यह पुछा जाएगा यदि जिवराफि ठीक है बार नौपारा अप्हरण में आता है यह इस्थानी परमपरा नुसाल स्रीराम ने किस इस्थान पर शबरी के जूठे बेर खाये थे तो ये था हमारे शिवरी नराइन में और खरोद किसके लिए प्रसिद्ध है ये यह भी हमारे रामायन कारिद में हैं यहां खर और दूशन और जो दूशन है इनका वद माना जाता है अच्छा कुछ शाक्ष तो नहीं मिल रहा है लेकिन इद्वन्ती के रुसार या फिर परमपरा के रुसार यह माना जाता है कि खरोद में ही खर और दूशन का वद हुआ था इसलिए इस जगह का नाम पर है खरोद उर्टूरिया भी हमने बात किया ये वालमिकी रिशी का साथ में लाव और कुश का जन्मिस्थल है पंचवटी को लेकर बहुत सारी विभनता हैं कुछ लोग इसको बस्तर में मानते हैं कुछ काकेर में और अनलाज जवाले जैसी जो काकानाटक है या फिर महरास्थ है वो भी अपना दावा करते है कि वहां भी पंचवटी है तो इस पर फिर हम लुक चर्चा नहीं करेंगे जर्चूतियों के अनुसार रमायन काले इन चत्तिस गर के स्थान और उसे संबंदित मान्यताओं के साथ सही संबंद को जोड़िए श्री राम लौकुष का जन्म कहा है तो लौकुष का जन्म हमने अभी सीखा है तूर्टूरिया में तीक है तूर्टूरिया में अब लौकुष का आश्रम अत्री मुनी का राश्रम अब इसमें अब बताना है कि कौन से मुनी का आश्रम कहां पर है तो इसमें जो लौक। है और अत्री मुनि का राश्रम है सिता मड़ी में ठीना तो ऐसा फिस कोश्षण आपको पूछा जा सकता है ठीक है लःपुश तुर्टुरिया श्री रामद्वारा भुदेवी की पूझा हुई है रामा-राम में लोमस रिश्री कहे राजिम और अत्री मुनी है सीता मड़ी घरी चौका में माभारत के अनुसार च्छतिस गड़ प्रदेश के किस एतिहासिक स्थल का नाम रतना वली पूरी था तीक है रतना वली पूरी था तो इसका अंसर हो जाएगा हमारा D रतन पूरी अंसर हो जाएगा इसमे रतन पूरी तो आपको आने वाली एक्जाम में गल्थी से भी कुछ नच्योटे तो रामायन के समय से जो कुछ इस्थान से उसको हम थोड़ा सी चर्टा कर लेते हैं सबसे पहरा चर्चा करते हैं मनेंद्रगर चीर्मिरी एमसेवी भरतपूर तो यहां राम से क्या चीज है तो राम से जुड़ा हुआ है सितामणी हर्चावका पर यहीं आपको मिलेगा सीता मड़ी घवरा इसी को नाम से जाना जाता है अब लाए हमारे पास सरगुजा क्या है सरगुजा तो सरगुजा किसके लिए प्रशिद्ध है सिराम से संबंधि तो यहां रामगर की पहाड़ी है सीता बिंग रहा है लक्षमन बिंग रहा है ठीक है क्या है सीता बिंग रहा है लक्षमन बिंग रहा है साथ में आपकी जो नाट शाला है जो नाट शाला है या फिर किसकिंदा हाती पुल इसकी वर्णन आपको यहां देखने को मिलेगा किसरा जगह हम बात करें तो राइगड में ठीक है जो राइगड का जिला है वहां राम के लिए भी सिसम्मंदित है राम से तो यहां हो जाएगा आपका राम जर्णा राम जर्णा ठीक है राम जर्णा है किसरा हम चौथा हम बात करते हैं जांदगीर चापा का तो जांदगीर चापा में एक तो है आपके शिवरी नरायन उसके बाद है शिवरी नरायन के बाद खराओद दो चीज़े हैं जांदगीर चापा में एक है आपके शिवरी नरायन दूसरा है आपके खराओद ये राम से सम्बंदित है पांचवा इस्थान हम चलते हैं हमारे बलाओदा बजार में बलाओदा बजार में पांचवा इस्थान में आपको मिल जाएगा आपको तूर्टूरिया मिल जाएगा मैं स्टार्टिं के सब्सक्राइब बाकि आप मेरे वाइस को समझके लिखते जाएगा तू मंतरी में जे जिवे युष्य है के लिए प्रशिद्ध का इसमें आश्रम है और इसके भी एक शीर सथ्यक है कि इस किसमेश के का क। सात्वा में आ जाएगा आपके काकिर, काकिर में यह माना जाता है कि माताशीता का हरन यही से हुआ है, ठीक है माताशीता का हरन ही से हुआ है, मतलब यहाँ पंच्वटी की बात कहीं जाते हैं, लेकिन मैं जैसे बताया है कि पंच्वटी को अलग-अलग राज्यों को में भी दावा कियाते हैं कि पंच्वटी वहाँ है वहाँ पंच्वटी और वहाँ से मातासिता का हरण हुआ है आठों मन के चलते हैं दंड कारण जिसको हम कहते हैं बस्तर तो बस्तर में राम से जुड़ा है कि राम भगवान वहाँ अपने चौदा वर्ष के कुछ समय यहां बिताय में अब हम महाभारत की ओर चलते हैं तो इसकी शाहितिक सोर्ष है हमारे महाभारत ठीक है शाहितिक सोर्ष है महाभारत प्राचीन जन्शूर्टी अनुसार राजा मोरत ध्वंच का संबंद छतिस गड़ के किन इस्थानों से है तो यह हमारे आरंग और रतनपूर से ठीक है आरंग और रतनपूर से तो एक और तीन हमारा अंसर हो जाएगा एक और तीन हमारा अंसर हो जाएगा अप्शन नंबर से यहां पर एक रहा कि राजा मौरद्धुज ने अपनी जो राजधानी है रतनपूर से आरंग ट्रांसफर की थी जो मौरद्धुज है अपनी राजधानी ले गया थे रतनपूर से आरंग रतनपूर से आरंग ट्रांसफर की थी पुरानों में 36 गर्ड के रतन पूर के है वंशी राजा मजूर ध्वच की दंद कथा के संबंदित कुछ कथन शत्य नहीं है इसमें प्रस्ण में थोड़ा से दिक्कत ये है कि PSC ने क्या लिए तो पता नहीं लेकिन दो बुक में ना अलग अलग दिखा दिया है किसी बुक में इस C को सही माना गया है किसी बुक में इस D को माना गया है तो ये प्रस्ण मैं आपके लिए छोड़ता हूँ कि आप बताईए कि इसमें कौन सा सही नहीं है मतलब आंसर इसमें से कौन सा होगा की अब महा भारत काल में 36 गड़को प्राक कोशल के नाम से जाना आजाता था इप्राक कोशल के नाम से जाना जाता था वहीं बस्तर को हम कांतार के नाम से जानते थे कब महाभारत का महाभारत काल में कांतार के नाम से जानते जाते हैं और महाभारत का एक भीश में परवात है जिसमें महानदी का नाम चित्रोत पल्ला है ठीक है महानदी का जो नाम है वो चित्रोत पल्ला है चित्रोत पल्ला है ठीक है अब महाभारत कारिन कुछ-कुछ पुणाने शहरों के नाम भी हमको याद होने चीए कभी-कभी ये सिदे आपको एक्जाम में पूछ दिया जाएगा तो अभी जिसको हम रतन पूर कहते हैं उसको महाभारत समय में महाभारत कार में क्या कहते थे तो इसको कहते थे रतना वली पुरी, अभी इसका प्रस्ण हम को देखें, क्या देखें, रतना वली, रतना वली पुरी, ठीक है, रतना वली पुरी की नाम से जानते थे, दूसरा आरंग है, आरंग को महाभारत काल में हम नाम जाना था, भांडेर की नाम से जाना था, आरंग क्या कहते थे अल्लवाटी का जो अभी महासमूत के जिला में आते हैं यह सिर्पू कहते थे त्रांगत को और गुजी को कहा जाता था दमवदरा बाकि हम डिटेल क्लास करेंगे उसको और अच्छे से बताएंगे कि हम किस ब्रुग से पढ़ा रहा हैं और किसको हम सही माने और किसको ना बन तो यह था आज का हमारा चोटा से वीडियो जिसमें आपने प्राचिन चत्ति हमारा कोशिश रहेगा कि CGPSC एक्जाम से पहले पूरे इतिहास खतम हो जाएं मिलेंगे नेक्स वीडियो में धन्यवाद और यदि आपको हमारा कुछ वीडियो चाहिए भूगोल वाला तो उसका सेक्षन पहले से बना हुआ है उसमें आप जाकर देख सकते हैं